हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम business में sales की ग्रोथ के बारे में बात करेंगे कि हम ऐसा क्या करें कि हमारे business में sales एक्सपेंशन की ओर जाए और business तेज़ी से मल्टीप्लाई होता जाए। तो यहाँ समझना बहुत ज़रूरी है कि sales को फॉलो करने से पहले ना आपको एक यूनिक marketing strategy पता होनी चाहिए और वो है black marketing strategy. अब जैसे ही ये black marketing का शब्द आपके सामने आता है, आपके मन में क्या प्रश्न आता है? जैसे पहले मूवी हॉल के बाहर टिकटें ब्लैक में बेची जाती थी। फ्रेंड्स, वो Black Marketing की बात नहीं कर रहा मैं। और कई बार तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं ग्रे मार्केट और black market को लेकर। ग्रे मार्केट का मतलब होता है कि वही सारी चीज़ें जो विद टैक्स आपको मिलती है वो विदाउट टैक्स आपको मिलना शुरू हो जाए, उसे ग्रे marketing कहते हैं। लेकिन जब हम Black Marketing की बात करते हैं तो हम ऐसी strategy की बात करते हैं जहां पर आपका प्रोडक्ट लोगों के लिए एक तरह से यूनिक प्रोडक्ट बन जाता है, लोग उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए बेताब हो जाते हैं। जैसे बात करता हूँ एप्पल मोबाइल फ़ोन की, आपको पता होता है कि जो भी प्रोडक्ट या जिस भी सर्विस में आप डील कर रहे हैं, कितनी डिमांड मेरे प्रोडक्ट की मार्केट में है, कितना प्रोडक्शन मुझे करना है, कितनी सप्लाई मेरे पास होनी चाहिए और कितनी सेल मैं अचीव करता हूँ। ये हर बिजनेसमैन को पता होता है। और जो लोग सीजनल business करते हैं उनको भी ये पता होता है कि कौन सा प्रोडक्ट किस सीजन में ज़्यादा चलने वाला है, है ना। ठीक इस तरह से एप्पल जैसी कंपनी जो अपने आप में एक विख्यात कंपनी है, इस कंपनी को भी पता होता है कि जो भी नया लॉन्च मॉडल हम करेंगे, जो भी नया मॉडल हम लॉन्च करेंगे, उस मॉडल के कितने पीसेस बिकने वाले हैं, है ना। लेकिन उसके बावजूद भी एप्पल एक Black Marketing Strategy को फॉलो करता है। उसको पता होता है कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए एप्पल ने अभी 17 प्रो कोई फ़ोन निकाल दिया, फाइन, ये भविष्य में आने वाला फ़ोन होगा। 17 प्रो एक फ़ोन उन्होंने निकाला और उनको पता है कि जैसे ही हम कोई नया फ़ोन लॉन्च करते हैं उसके 1 million mobile phone within 7 days sale हो जाते हैं। इन्हें पता होता है कि 1 मिलियन की सेल आने वाली है और ये मार्केट में सिर्फ 4 लाख मोबाइल फ़ोन इशू करते हैं। मतलब अपने डीलर्स को, डिस्ट्रीब्यूटर को, अपने ऑथराइज सर्विस सेंटर्स को, ऑथराइज आउटलेट को, सभी को केवल 4 लाख मोबाइल फ़ोन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। और जैसे ही 4 लाख मोबाइल फ़ोन मार्केट में आते हैं वो सारे बिक जाते हैं, जिसकी वजह से उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए लोगों के मन में एक तरह से क्यूरियोसिटी पैदा हो जाती है। वो ढूंढते हैं कि कहीं से एप्पल का नया मोबाइल फ़ोन मिल जाए, है ना, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा मार्केट सेगमेंट ये कैप्चर कर लेते हैं और बहुत लंबे समय तक अपने प्राइस को रिड्यूस नहीं करते, क्योंकि लोगों को पता है एक नए फीचर के साथ एक नया मोबाइल फ़ोन आया है और मार्केट में वो मिल नहीं रहा, और जो चीज़ मिलती नहीं है ना उसको लोग ज़्यादा देखते हैं, ज़्यादा चाहते हैं, ज़्यादा लेना चाहते हैं। तो ये काम एप्पल करता है। एप्पल जिस strategy का इस्तेमाल करता है उसको Black Marketing Strategy कहते हैं। उनके डीलर्स, उनके सेलर्स ही लोगों के मन में ऐसा भाव पैदा कर देते हैं कि भाई बुकिंग करा लो, अगले 3 महीने तक ये मोबाइल फ़ोन नहीं मिलने वाला है। ये एक strategy होती है। ठीक यही बात ना आप फ्लाइट टिकट्स में भी देख सकते हैं। आप 3 महीने, आप 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने पहले जो टिकट बुक करते हैं 2000 से 4000, 5000 रुपये में, जैसे जैसे समय नज़दीक आता जाता है वैसे वैसे टिकट के प्राइस बढ़ते चले जाते हैं। अगर आप इंस्टेंट बुक करते हैं तो जो टिकट आपको तीन चार महीने पहले सिर्फ दो हज़ार में मिलती थी वो आपको बीस हज़ार, तीस हज़ार में मिलती है। क्यों? क्योंकि ये भी Black Marketing Strategy का इस्तेमाल करते हैं और इनको पता होता है कि अब जो एक कंज्यूमर है ना मेरा, उसको बहुत इंस्टेंट ज़रूरत है मेरी टिकट की। और कई बार ऐसा हमारे साथ भी हुआ, हमने किसी इवेंट के लिए इंस्टेंट फ्लाइट टिकट बुक कराई, हमने सोचा भाई इतनी महंगी टिकट है तो हो सकता है कि वहाँ पर अवेलेबिलिटी ऑफ सीट्स ना हो। और कई बार ये भी देखा गया वहाँ पर टोटल सीट्स में से सिर्फ सिक्सटी परसेंट सीट्स ही ऑक्यूपाइड थीं, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने अपने प्राइस को बहुत हाई रखा, क्योंकि इनको पता है कि कंज्यूमर की डिमांड कब आने वाली है और डिमांड के अकॉर्डिंग उसका क्या प्राइस होना चाहिए। यही चीज़ बहुत सारी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी करती है। उनको पता होता है कि ये कार जो हमारी है, जो मार्केट में नया सेगमेंट हमने लॉन्च किया, जैसे मैं थार की बात करूं तो थार कंपनी जो इसको मैन्युफैक्चर करती है उन्हें पता होता है कि नंबर ऑफ कार्स की कितनी रिक्वायरमेंट है। एक बहुत बड़े लेवल की कंपनी ना बहुत आसानी से अपना प्रोडक्शन बढ़ा सकती है। क्यों? क्योंकि वो नया सेटअप बहुत आसानी से कर सकती है और डिमांड होने के बाद सप्लाई करना उनके लिए आसान हो जाता है। लेकिन वो हमेशा प्रोडक्शन इस लेवल से करते हैं कि ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें मार्केट में उपलब्ध ना हो, जिसकी वजह से ये प्राइस टैग जो है ना वो मेंटेन रहता है। और शोरूम ओनर भी जो होते हैं, शोरूम पे सेल्समैन होते हैं, वो बोलते हैं भैया तीन महीने की बुकिंग है, चार महीने की बुकिंग है, छः महीने की बुकिंग है। इसका मतलब ये लोग भी Black Marketing Strategy को फॉलो करते हैं। अगर आप अपने business को एक्सपोनेंशियल ग्रोथ तक ले जाना चाहते हैं ना, तो आपको अपने business में भी कुछ ऐसा डिज़ाइन करना होगा कि आप आसानी से बहुत अच्छे से Black Marketing Strategy को इंप्लीमेंट कर सकें और लोग आपके प्रोडक्ट के लिए, आपके सर्विसेज के लिए इंतज़ार करें।